नमस्कार महमाहीम राज्यपाल श्री को मेरा साधर प्रणाम शिक्षामंत्री भुपेंद्र सेंजी को भी वन्दन सोमनाथ संस्कुत विश्विद्यापीट के कुल गुरू गोपबंदु मिश्राजी को भी वन्दन और आप सब उपस्थीतों को मेरा साधर प्रणाम मैं शिक्षा मंत्रालाई का और सोमनाथ युनिवर्सिटी का आदर विक्त करता हूँ मैं उनका अनुग्रहित हूँ कि आज एक अच्छे से विशाई को लेकर आप से बाच्चित करने का मोका मुझे को दिया गया है बारत ये संस्कुती एवं हमारी जीवन शेली आविशय उपर हूँ अपनी साथे वाद करू ते पहला मने एव लागे छे के कोरोनानी महामारिये ए सत्यस्पष्ट करिया प्यू छे के दुनिया खूब नानी थही गई छे सुख सुविधानी इस परधा करनारा देशो रोग औने दुख मां समानता औने सर्खा पणू अनुभववा लाग्या छे डबल्यू टियो ना करार्थी देशो देशो वच्चे नी व्यापारी सीमाओ खोली ने एक थवा मतनारू विश्व एमने कोरोना कई रही उचे के सीमाओ बंध राखी ने पाण तमे बची शक्षो सर्वधर्म समनवई ए आजना समय मां दुनिया ने भारतनी सौथी मोट्टी देण छे विविद्धर्मोय हवे छुटा छवाया न रहता एक बिजाने निकट अड़ो अड़ आववू पड़े एवो समय आवेओ छे त्यारे स्वाजरीते प्रश्ण थाए के आविस्थिती मां एमनी वच्चे कुस्ती थशे के समनवई थशे समवाद थशे के दोस्ती थशे के शू थशे प्रश्णार छे बदाने घणा माने चे के संगर्ष थशे पन्ना चिंता करवानी जरूर एकला माटे न थी के आज ती वर्षों पहला जेमने स्पेनिश फ्लून अनुबव करेलो ये श्री माता जीए पन कयू हतु अने आज ती सित्तेर वर्षों पहला भारती ये मनीशी रुषी विनोबा जीए कयू हतु के चिंता न करशो जारे आओ बन्शे त्यारे समन्वे थशे समवाद थशे अने एक नवो मानव धर्म नवी मानव संस्कृती पांगर्षे अने इना बीज भारती ये संस्कृती नी धर्ती मां क्यारती रोपाई गया जे अपना वेदों मां विश्व मानूस नी कल्पना करवा मां आवी जे ए विश्व मानूस सर्जी शकाई एवी शक्यता आपने आ महा मारिये आपी जे हाँ इटलू खरू के ए भारतिय संस्कृती ने आपने साचा अर्थमा उडखी लेवी पर्ष है भारतिय संस्कृती विश्वकी सबसे प्राचिन संस्कृती है और जो लगबग 5,000 वर्ष पूरानी है विश्वकी पहली और महान संस्कृति के रूप में भारत ये संस्कृति को माना जाता है विवित्ता में एक्ता का कथन यहां पर आम है अर्थात भारत एक विवित्ता पूर्ण देश है जहां विविन्य धर्मों के लोग अपनी अपनी संस्कृती और परंपरा के साथ शांती पूर्ण तरीके के साथ जी रहे हैं विविन्य धर्मों के लोगों की अपनी भाशा है अपनी खाने की आदत है अपनी रीती और रिवाज है सब कुछ अलग है फिर भी वो एक्ता के साथ एक जगा पे रहते हैं पूरे विश्व की देन ये जानी चाती है कि भारत ये संस्कृती और परंपरा हमारे लिए विश्व जिसको नुगरित करना पसंद करे ऐसा बन रहा है विभिन्य संस्कृती और परंपरा की भूमी है भारत भारत विश्व की सबसे पूरानी सब्यता का देश है भारत ये संस्कृती का महत्व पूर्ण तत्व, अच्छे शिष्टाचार, तजीब, सब्यसमवाद, धार्मिक संसकार, मन्यताएं और मुल्य आदि है भारत ये लोग आज भी अपनी परंपरा और मुल्यों को बनाए हुए है विभिन्य संस्कृती और परंपरा के लोगों के बीच की गनिश्टता ने एक अनोखा देश भारत बनाया है अपनी खुद की संस्कृती और परंपरा का अनुसरन करने के द्वारा भारत में लोग शांती पूर्ण तरीके से रहते हैं भारत ये संस्कृती बहु आयामी है जिसमें भारत का महान इत्यास है, विलक्षन भुगोल है और सिंदु घाटी की सब्यता के दोरान बनी और आगे चलकर वैदिक यूग में विक्सित हुई, बहुद धर्म एवं स्वर्ण यूग की शुरुवात और उसके अस्तगमन के साथ फली फुली अपनी खुद की प्राचिन विरासत शामील है भारत की संस्कुति की मूल भावना वसुधेव कुटुम्बकम के पवित्र उद्देश्य पर आधारित हैं अर्था सभी सुखी हो, सब निरोगी हो, सब का कल्यान हो, किसी को भी किसी तरह का दुख प्राप्त न हो, ऐसी पवित्र भावना भारत वर्ष में सदेव बनी रहती है इतना हिंदी में आपके साथ शेयर करने के बाद, मैं मेरी मात्रू भाशा में भी बात करना पसंद करूँगा मित्रो आपनने सामाने लिते प्रश्न था है, के संस्कुति शब्दनों शब्दार्थ शोच है आपने थोड़ू तात्वेक रिते समझवानों प्रयास करिए संस्कुति नों शब्दार्थ एवो आपयो छे के कोई पन समाजनी आगवी ओलक, जेनाथी उभी थाई, तेवी लाक्षनिक बाबत आगवी ओलक अने लाक्षनिक बाबत हवे जैरद में संस्कुति बोलो छो, त्यारे एमा संस्कुत पन बोलाई रहू छे तो संस्कुत नों अर्थ आपयो छे संसकार पामेलूं फरी प्रश्ना आवे, तो संसकार एटले शूं आ संसकार शब्द ना बे विगत्वार शब्दार्थ मुले छे हिंदु शास्त्रों प्रमाने जन्मती लईने मरण सुधी करवा पड़ता आवश्यक सोल विधीमानों प्रत्येक एक संस्कार छे अने बीजी एक व्याख्या एवी छे कि आस्पासना वातावरण, वडिलो, शिक्षन, उपदेश, वगेरेनी मन उपर पड़ेली असर एस संस्कार छे अवे प्रश्न थाए कि संस्कृती माथी संस्कृत, संस्कृत माथी आपने आगा संस्कार उपर संस्कार माथी आवियो मन, तो मन क्या छे? शास्त्रो जवाब आपे छे विचार प्रवा हा, हिती मना हा, विचारों नो प्रवा ए मन छे पन विचारों नो प्रवा क्या थी आवे छे? इंद्रियो मा थी आवे छे इंद्रियो क्या छे? शरीर मा छे आज अरा अग्रू थायूं आज ती वर्षों पहला अपना सास्त्रों उपनिशों दो वेदान तो एनो छवाब आपयों नची केता नामनों ए आठ दर्स वर्ष नो छोकरों आणे यमना पीताने जिगना साती पूछेला प्रस्ण माती ए दर्मराज यमराज पासे पोचे छे अने ये पूछे चे के मृत्यू शूँँ छे तेने समझावता यमराज जे श्लोक कयो ए कठोप निशदना त्रीजा वल्ली ये तले के त्रीजा अध्याई मां त्रीजो श्लोक अपने ये जरा ध्यानती समझी है आत्मानम रथिनम विद्धी शरिरम रथ मेवचा बुद्धिम तू सारथिम विद्धी मनह प्रज्णह मेवचा अईया आत्मा रथी शे शरीर रथ शे बुद्धी सारथी शे अने मन ये लगाँ अथ्वा तो अपना वाहननी ब्रेक शे जीव चे ए मास्टर शे भगवान चे चेरियेट शे इंटलेक्ट टिके प्रज्या ए चेरियेटर शे अने माइन्ड ए एनी लगाँ शे आ इंद्रियो ए आ रथ ना पांच घोडा चे अने ए पांच घोडा जे जोवे जे अनुभवे ए मन स्विकारे अथ्वा अस्विकारे एमाथी जे बने एमाथी जे घडाय तेने संस्कार केवाए एले संस्कार सारा तो आपने सु संस्कृत अने संस्कार नबला तो आपने असंस्कृत सु संस्कुरुत नी आगवी ओडख जनी लाक्षनिकता बने छे एने संस्कुरुती कहवामा आवे छे एक अखो सिल्सिलो में अहियां पूर्ण कर्यो चानवन हुए छे के संस्कुरुती अने मानव ए अलग न थी एक सिक्कानी बे भाजू छे पणे शू प्राप्त करे छे अंदर शू जाहाई छे तमे एक दृष्यने बे रिते जोई शको सकारात्मक औने नकारात्मक एना उपरेनो आधार छे एम केवाई छे के मानसना चारित्र निर्माण मा आधार महत्वनों छे નേ ચारેત્ર નિર્માલના ચાર આધારો અપણા શાસ્રો ગણાવે છે પેલુ પુર્વ જણમના સંસ્કારો आपने एमा पूर्व जन्मम मा मानिये जीए बीजू मातापिता तरप थी मलेला संसकारो त्रीजू आसपासनू वातावरण चोथू शिक्षकना वर्तन बेवारो आमाथी घड़ाई छे अपनी जिवन शेली हवे याद राकिए आजे करिये अने काले न करिये तो ए प्रवरुती चे कारिय चे पने जीवन शेली नती consistency of living ए जीवन शेली चे तामे consistency ते सलंग एक सुत्र ताथी जे जीवो छो ते माती तमारी जीवन शेली घड़ाई चे अने तला माट आभिऊं के विचार प्रवाहा इती मनाहा सारा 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 वीचारो आउता जाए तो ये प्रमाने मन घडातू जाए याद राखवा जेवुचे गलगबग वीचारो mechanical thoughts छे अना वीचारो आवे छे अंदर थी अपने ये पन समझी लेए का वीचारो तॉन रिते आपनी पासे आवे छे एक sense based छे एटले के इंद्री आधारित छे बीजा intellectual based छे एले के जीवननों ध्येशू छे आपरणों लीला केम चे आवाजे प्रस्टनों थाई बुद्धीने थाई एमाती वीचारो आवे छे आने त्रीजू छे एंट्यूशन बेस छे अंत प्रेरणा थाई छे अंदर ती प्रग्णा संदेश मले छे अजान ताजे का एक गोपनी दिव्यवात मले छे एमाती वीचारो आवे छे हवे आ संस्कृतीनी वात आटली स्पष्ट थाई गया पछी आपने ये जानी लेवू जरूरी छे कि आपनी जीवन शैलीने घड़वा मातेना शास्त्रो आपने वर्षो पहला मली गया छे हुँ आधार शाथे काउं इशावास्य उपनी शद मां शांती मंत्रती शरूवात थाई ओम पूर्ण मधप पूर्ण मिदम पूर्णात पूर्ण मुदच्यते पूर्णस्य पूर्ण मादाय पूर्ण मेवा वसिश्यते ओम ते पूर्णा छे आ पूर्णा छे पूर्णा माती पूर्णा निश्पन न थाई छे औने पूर्णा माती पूर्णा काडी लेवाई तो पन पूर्णा जबचे छे ओम शान्ति ही शान्ति ही शान्ति ही इतले के मारे पक्षेपन पूर्ण छे ने सामेने पक्षेपन पूर्ण छे परम निर्वित जे छे ते बद्धुच पूर्ण छे आईशा वास्य नों पछीनों एक्षलोग तो बो मुट्टू जीवन नों आधार आपें। अधार आपें। सहनो बुनक्तू सहवीर्यम करवाव हे तेजस्विनावदी तमस्तु मा विद्विशाव हे ओम शान्ति ही शान्ति ही शान्ति ही। अमारा बन्ने नों एक साथे रक्षन करो, बन्ने नों पालन करो, हडी मली ने बन्ने काम करिये एवों गोठो, अमने बन्ने ने शक्ती आपो, अमारा बन्ने नों सिक्षन तेजस्वि बनो, अमारा बन्ने नों धीवन द्वेश भाव वगर नों बनो, आव रुत्ती अमारा उमेर उबन्य नी मारी एकला नी नहीं अन्य नी पाण याद राखवा जे उए छे के वेद इस बुक ओफ लाइफ एउ के वाईउ अपने जीवन शेली नी जो बात करता होई तो बुक ओफ लाइफ आने आ वाक्या कोने कई उछे दारा सिको हे कई उछे मोगल समराट शा जानो मुट्टो पुत्र जेनी कटल मोटा भाई अवरंग से बेख करी सिको द्वारा बावन उपनिशदोनो फार्सी अनुवाद थयो जेने सीरे अकबर नाम अबायू हिंदु अने सुफी संतो पासे बेसी ने येने उपनिशद सम्झया अने एमा ती आ ग्रंथ फार्सी भासा मा आवे हो जेमा ती पची मैक्ष मूलर ने इमना जर्मनी माटे नो बहु मुट्टू भाथू मढ़्यो मित्रो त्यारे दुरदर्शन उपर चिनमें मिशन तरप्ती तयार थेल उपनिशद गंगा ना एपिसोड आपड़े जोईराया छी है हूं तो एवी चोककस आशा राखूं के भारत ने भारत नी प्राचिन ताने जो समझवी होए ता उपनिशद गंगा जेवी सिरियल ए आपड़ा वर्गखंड मा और आपड़ा घर मा सतत देखाड़ा यो जोई है ए दाराश्री को मृत्यू दंड मले हो छे जेल मा छे एना दिकरा पासे बेठो छे अने ए वक्ते पन गीता ना शलो को बोली रहे हो छे त्यारे एनो दिकरो एक डम अस्वस्त थाईने बोले छे कि तमें मोट तरब जही रहा छो ने तमें अशूब धी बातों करो छे एमनो जवाब बो सिद्धो छे कि बेटा पानी नो एक टीपू छे ए टीपा पासे बेठ शक्यता छे कां ए छीप मा पड़ी ने मोटी बनी जाए अने कां ए सागर मा पड़ी ने व्यापक्ता मा भड़ी जाए मारे तो हवे व्यापक्ता मा भड़वानों समय आवयो छे आ दारासिकोनी बात में इतला मा टे करी छे कि आपड़े जारे भारतिये संस्कृती बोलिये छे त्यारे एमा एकलो हिंदू नथी आवतो एकम सद विप्रा बहुदा वदंती एवु रुगवे दे कयू औने आपना दरेक संतो महंतो बधाज लोको भारमबार बोले छे वेदनों आ समन्वाई बंतर छे एक है छे कि सत्य तो एकज छे तेने जोवाना मार गलग गलग छे सबका मालिक एक है बोच दूसा दू दारण छे कि सुरिया एक छे पना त्यारे भारतमां 11 भारत है छे तो ए सुरिया मद्यान ने छे पने एज सुरिया अत्यारना अमेरिका मा आथमे लोग छे ना आपना बद्धाज भाईयो त्या घसकसाथ उंग माँ छे एकम सत्व विप्रा बहुदा वदंती एनु अज्वलन्तु दारण चे एटले वीवाज मनना पड़ो अस्तित्वनों संवाद तमे साधता रहो जिवन्षेली एव कहे चे ममसत्यम नहीं ममसत्य नहीं ममसत्यांश अपीतु तव सत्यांश मारा सत्यनों पण अंश औने तमारा सत्यनों पण अंश यले याद ए राखवानू छे के सत्यमाटे जगणों करवानी जरूर ना थे माविर स्वामी ये बहु सुन्दर मजा नेगी वाद करी येमने कैयों के सत्याग्रही बनता पहला शत्यग्राही बनो सत्यनू ग्रहान कर्शो सत्यने अपनाव शो तो तमें सत्याग्रही एटले के सत्य माटनों आग्रह राखनारा बनी जसो रुग्वेद मां 10502 मंत्रों छे, तेमा छेल्लों एक मंत्र छे सम्रस्तानों मंत्र केवाई छे, समानीव आकूतिही, समाना रदया निच्व, समान मस्तू वो मनह यथा वह सू सहासती, तमारी भावना सामान होई, तमारू रुदै समान होई, तमारू चित्त समान होई, तो तेने लिदे, तमारू संगठन सारू बने, औने ते तमारी संगशक्ती ने खिलबे छे, आवार्त में शास्त्रों नी औने आधारों नी टाकी छे एटला माटे, कि आपड़े भारतीय संस्क्रूती ने आजना परिप्रेक्षमा समझता पहला, एटलू स्विकारी लेवू पड़े, कि भारतीय राष्ट्र के देश नथी, एक मिशन छे, एक मानवीय उच्चाई न अवे थोड़ी प्रजानी वात उपर हूँ आवू, अने बहुझ साधार वात मारे तमारी साथे करवी छे, मित्र ओग्णिसोन एकावन मा आपते गुरु जी ए विनोबा जी ने एक पत्रमा लख्यू, कि वस्ती गनतरी वक्ते तमारों धर्मक कयो छे, ते जनावूं अवस्तो शामाटे कट्वी जोई ये ते मने समझातू ना थे, उतो विना संकोच ए एम कहिश, कि मारों हिंदू धर्मा छे, अने खरेकर मारों हिंदू धर्मा छे, ते माज मारा वीचारोंनू पालन, पोशन अने वर्धन थायू छे, जेनो जे परंबराग धर्मा छे, ए बताव मा संकोच के वो, पन आटलू कया पचिनी वाद आपने कान दईने सांबलवा छे वीच, विनो बाजी कहिश, कि आटलू कया पचि आपने जरूर एम कहिए कमे बद्धा धर्मों ना छिए, आपने हिंदू छिए इटलू कहिने आपने अटकी न जईए, पन बदाज दर्मों ने पन पोटाना मानीशूं, अने दरेक हिंदू सारो हिंदू बने, दरेक मुसल्मान सारो मुसल्मान बने, दरेक क्रिस्ती सारो क्रिस्ती बने, तोज पृत्वी पर बधाज धर्मों नूं एक सू समवादी संगीत आपने प्रस्रावी शकिशूं, विश्वना पाणी पाई छें ते इश्वर ने पाणी पाई छें जहिन धर्मसार कहें छें के पोते पोता ने जीतिये तोज साच्यूं सुख प्राप्त थाई इस्लाम मां भूत दयानों आविशकार छे औने आविशकार करीने कुरान कहे छे के बधा पर रहेम राखो इश्वरना प्रेम माटे दातार, दीन दरिद्रो, अनाथो औने बंदिवानोंने भोजन करावे छे इन्दो धर्मना मुलबे विचार छे, भूत दया अने समानता, गुरु नानक नो सुत्र ग्रंथ जपू छे, एमा बोवस पश्ट कयो छे, साहेब साचो छे, एनो नाम साचू छे, अने अवपार प्रेम ए जनी पासा छे विदांट कये छे, आपने बधा आत्म स्वरूप छेए, समान छेए, कोई उच्चू न थी, के कोई नीच्चू न थी अवे जो बधा धर्मों मां भूत दया हो, एतो पछी डुबनारों मानस अनक्यज छे, के ब्राम्मान छे, के हिंदू छे, के मुसलीम छे, ए जो वनु न होई, पन तेने डुप तो बचावानों होई महामारी समय आवात आपनने बहु मुट्टो सबक्षिखवे छे, आमा जो बेदभाव करिये, तो महाँ पातक करियो गणाए पूत दया अने पूर्ण समता, ए हिंदू धर्मना अने भारतिय संस्कृति ना बे मुलबुत विचार छे चीव मात्तर पर दयानी वात बधात धर्मों माँ छे, ने बधाज धर्मों भारतमा फूल्या फाल्या छे अने भारते तेने पोति का मानी स्विकार्या, एटले तो भारतिय संस्कृति सभर ने संपन बनी छे अने एज तो समन्वाई छे, जेनी आपड़े आगल बात करी छे के समन्वाई सधा छे हिंदु धर्मनी पायानी बे विश्यस्ता छे, एक अनाग्रह अने बिजु उदारता हिंदु धर्ममा कोई पन चीज नो आग्रह ना थी मुर्ती पुजामा माननारो हिंदु पन मलशे और मुर्ती माननारो पन हिंदु मलशे और इश्वरने खुदने माननारो हिंदु मलशे और इश्वरमा न माननारो पन हिंदु मलशे आ हिंदु धर्मनी पूर्ण उदारता छे भक्त एटले ज अनिकेत बगवत गितामा भक्तने अनिकेत कहोँचे जेनू कोई घर न होई येने अनिकेत कहवाई येवो सादो अर्थ थाए पन गिनान देवे सुन्दर अर्था आप्योचे ने अर्था आपनने वजू पसंद पड़ेवोचे एम कहे चे का आ विश्व मारू घर चे एवी मटी जेनी स्थीर थाई चे ते अनिकेत चे अपना शास्त्रों ये गायूचे यत्र विश्वम भवती एक नीडम कोई एक राष्ट्र नहीं कोई एक धर्म नहीं आखुँ विश्व एक मालो चे हिंदू दर्म पन आज अर्थमा अनिकेत चे अने तेथी ते सार्व भवम चे लोकमान्य तिलके हिंदू दर्मनी व्याख्या आपी के साधना नाम अनेक ता उपास्य नाम अनियम ह हिंदू दर्ममा अनेक साधना मार्ग चे अने अनेक उपास्य नाओ छे हिंदु दर्म पन आज अर्थमा अनिकेत छे अने तेथी ते सार्व भोम छे लोकमानिय तिलेके हिंदु दर्मनी व्याक्या आपी साधना नाम अनेकता उपास्य नाम अनियमह हिंदु दर्ममा अनेक साधना मार्चे अनेक उपासना ओज कोई पन प्रकार नी संकुचित्ता ने हिंदु धर्म मां जरापन आउकाश न थे बारते तो समन्वेनों विचार दुनिया ने आपयो छे बारते हम्मेशां सवनु स्वागत कर्यो छे और एतला माटे आपनों देश बरत खंड केवामा आवयो छे हाँ मुसल्मानों आवया अने पोतानी संस्कुटी लावया एवो आपने कईये छिए बाण आईया जरा फिरफार करवानी जरूर छे मुसल्मान राजावों आवया एपला मुसल्मान फकीरो भारत आवया अने एमनी एक सामाजिक समान्तानी वाद अपनी वच्चे लईने हाव्या हुँ अईया बे बाबत नोधुआनों खास पसंद करिश काणके जारे आपने एम कईये छे के फकीरो त्यारे आ शब्दना आधारो आपने आपने आपना शास्त्रो माथी मोड़े छे स्रिवाजी माराजनू एक विधान छे हिंदू दर्मना रक्षन माटे में फकीरी अपनावी छे ते दिवसो माँ फकीरी शब्द ए दर्शावे छे के फकीरो नो एटलो आदर थतो हतो अने आपना रामकृष्ण देव रामकृष्ण परम हंस नरेंदर नाथ ने एक वात करे छे त्यारे कहे छे के अरे नरेंड आजी मेतने मारू सर्फस्वापी दिदू छे अने हवे हुँ केवड अकिंचन फकीर रहो छे आ फकीर अने फकीरी आ बे शब्दो रोज बरोजनी बोली मा दाखल थाई जाए एम दर्शावे छे के बाहर थी आवेला धर्मने अने संस्कृती ने प्रजाए किटला बधा पोती का गणिली दाहां छे भारत निया भुमी एक महा समन्वई नो तक्तो बनी गई हाती तेरसो वर्ष मेला इरान थी पार्सी आवया एमने भारत वालती आवकारवा लाग्यू यहुदी आवया ए पहला ग्रीक आवया यवन आवया मुगल आवया चाइना थी चिनाओ आवया जिवो औने जिववा दो एवो भारत खंडनो पायो बनेओ एले छेवते तो एटने बांगला देश ती लोको डरी-डरी नेपनाईया आवया भारत एटले सवनो भरण करना रो देश सर्वनो स्विकार करना रो देश एवो आपले ए समय मा समझावी शक्या आपना पुर्वजव ए मानसने प्रकृती माथी संस्कृती माथी दोरी जवा केट केटली खामन करी छे एचरा जानवा जेहू छे संस्कृती पांगरे छे कृती माथी एवी सत्कृतियोनी परंपरा आ भूमी मा चाली छे खेतिनी शोध थाई गाय अने बढ़दनों मानव समाज मा समन्वई करवा मा आवयो मासाहर त्याग ना प्रयोगो थया पंच महा भूतों सा आध्यात्म केढवा मा आवयो ग्राम संस्कृती विक्सावा मा आवयो समाज शास्त्र विक्स्यू आध्यात्मिक क्warzयत्रमा पुश्कळ खेडान थयो आ मजारों वर्सोनी एक दारी साधनाना परिपाक रूपेचे निप जिवो ते छे आजनी भारतिय संसकृती बारति नी एक तानू दुर्षन तो तमने रुग्वेद मा थाई छे। तमने कल्पना करो के एक भुखंड ने एक मानवो एक भारे मोटनू संस्कृति नुझ कदम चे। आपने प्रकृति ती उपर उठ्या और उपर उठ्या अने उपर उठ्या एक भारतिय संस्कृति आपने उभी करिये। भारतिय संस्कृति ये समन्वैनी प्रकृत्या प्रक्रिया माथी उद्विवी इनी एक भीजी साबिती आपने बराबरियात करिये। बहु प्राचिन कालमा आई आरिया लोको हता। एमनी संस्कृति पहाडी संस्कृति हती। तेरा दक्षिन माजे द्रवीड लोको रहता हता तो एमनी संस्कृति ये समुद्र संस्कृति हती। पचि द्रवीडों और आरियों ना मिश्रन थी एक नवी संस्कृति उभी थाई ते भारतिय संस्कृति के वाने। शरू-शरू माँ तो उत्तरनियन दक्षिन नी बेव संस्कृतियों अलग रग रही। सेक्डों वर्षो सुधी एमनी वच्चे आपसमा कोई संबंध नोतो। एनू कारण के वच्चमा एक बहु भारे मोटूं दंडका रणिय हतु। पनपची संबंध बंधायो थोडा, मिठा, कडवा, अनुबवोती, साथे थया अने परिणामे आजनू भारत वर्ष बन्यू। दरवीडों ने आरियो बन्यनी संस्कृतिना संगम नो लाब भारतने मल्यों ने मिश्र रास्तो बन्यू। उत्तर नालोको ग्नान प्रधान हता, तो दक्षिन ना भक्ति प्रधान हता। अने परिणामे भारतिय संस्कृति मां ग्नान अने भक्तिनो बो मक्तो समन वही थयो। आपनने आजे प्रश्न थाई छे, कि आउँ आउँ होवा छक्ता, किम आपने आ माहमारी नो भोग बल्या। मने अंगत रिते उलागे छे, कि आ शक्तिनो एक प्रभाव छे। आपने हजी नसमझी शक्किय विवात एछे, कि आखी सुरुष्टी नी बहुत सुन्दर रचना हजी पूर्ण नहीं थाई होए। एतले कदाज हजू महाशक्ति को ये वो प्रयोक करी रही छे, जेने लईने आपने आ माहमारी नो भोग बनी रहा छे। आपने जराज जो उन्डा उतर्शू तो आपने लाक्षे के आपने आपनी प्रकृती साथे, आपने आपनी संस्कृती साथे जे छेह करेओ, एने जे द्रोह दिदो, एनू कदाज आप परिणाम आपने बोगवी रहा छे। आपने मानव दे मलेओ, साथे रेवा माटे पशू, पंकी, जाड, पान आपनी हारुआ रेने आपया, आपने हवा, पानी, आकाश, उजास एमने आपया, पन आपने आकशानू मुल्य न समझेया। मुल्य न करियो ते नज करियो, मारा साथी मानव साथे में स्पर्दा करी, जरूर पड़े तेने पच्छाड़यो औने सरसाई साबित करवा माटे हुए नी हत्या करवा लागयो। पशुपंखिने में केत करिया, तेने दोईली था, नीचोवीली था, तेनो खोराग बनावीने मानस तरीके हुए ने जमवा लागयो। चाड़ पान पर मालीकी करीने तेने बेफ़ाम वाड्या। लिल्लो छम माहोल वाडीने विकास देखाडवाना बाना है ठल मानसे सरलता करवा माटे सिमेंटना रस्ता बनाव्या, ओवर अने अंडर ब्रीज बनाव्या। पानी न पीदू, के न पीवा दीदू, पन धरतीमा बाकोरा पाड़ी पाड़ी ने तल मा जही ने पानी खेंची लिदू, और एने वेड़फवामा कई भादूरी करतो हूँ, एवो हूँ मानवा लागयो। मेट्रो बनाव्या, नगरो वसाव्या, सुसिक्षिक देखावू तो एटले आपणे बीतनी भरो भर फर्नीचरो बनावी दीदा, फर्नीचर बनाव्या ने एसी मा रेवानी आपणे तो तेव पाड़ी पन आपणा पछी ना नानक्रा बालो रावो ने पाण येनी वर्व तीनो नाश करवाला गया, हवामा प्रदूशन बेड़ हुआ लागया, गम्मेत्या आड़े गड़ आपणे पार्किंग करवाला गया, एक समय है तो, क्या आपणा मुड़ा मा साकर अने एलची शोप था, एनी जग्या ये हवे मावो, फाकी, गुटका, सिगारे, किटलो बदो खुश्यो, आ दालबात अने शाकबाजी खावा थी तो काई महान बनाई, एवो एक बोव मुट्टू ओठू पकड़िली दू, अने आपणे मास, मतन, मच्ची, साप, करचला, वांधरा ने जे हाथ मा आवेवू, ते खादू, आपणा पेट मा ओर वाला गया, आब पद्दीज बेफाम जीवन शैली ने लईने, मनेम लागे छे के कुदरत ने थयू हशे, क्या आमाप बनेलो मानस छे, एने मारे जो बराबर शान ठेकाने लाववी होई, तो एक वखत पर चो बतावो पर छे, अने एने पकड़ी ने एना घर नी अंदर पूरी देवो पर मनेने तमने नगमे एवी वात हूँ आख करी रहो छे, पन प्रकृतिये अस्तित्वे साबित कर्यों छे, के हूँ अने तमे मगतरू छी, एक जन्तू छी ए, चंदर उपर दुकान खुलवानी सुप्यानी वातों करी शक्किये, पने एक विशानोंने सोधी न शक्किये, जे पोशतूं, ते मारतूं, एक्रम दिसे छे, कुद्र थे, एवों आपने बहुँ गायूं हतूं, पने तेनों अर्थानूं भव आपने आ कोरोना नामना वाहिरस आगी ने करा दियो, के होवे तमे बराबर समझो, आपनी चारे बाजू, वनस्पती हती, प्राणी हता, एब धानों आपने दुरूप्योग कर्यों, विशाले जगविस्तारे नथी एक जमानवी पशू छे, पंकी छे, चे वननी वनराई, उमाशंकरभाई गाय ने जटा रहा, पन आपने मात्र एन अनुकरन करवामा पड़्या रहा, मने चोकस पने एवो लागे छे, क्या महामारी म बाहर निकलवा माटे आपने आपने जूनी जीवन शेली ने याद करवी पड़्य अवे कोई जीवन शेली बदलवानी जरू नथी, पन वर्षो पेला, सदियो पेला, जे आपने वैदिक परमपरानी जीवन शेली हती, येने फरिवार्व, सादर, आमंत्रन, आपी ने, ए अपने जिवन शेली माटे थाई ने पहल्लू आपने जे चांस मलएँ छे एंटरोस्पेक्षन करवानों आत्म मन्थन करवानों चांस मलएँ आपने फिजीकली बोव नजीक आवी गया हता और एमोश्नली बोव दूर थाई गया हता एकले कदा चागू या लोकडाउन मा गरे बेसीने आपने घणीवार एकला पड़ी नाव विचारियू छे का शू बन्यूं। कई काल सुधी यूं शू करतो तो नवा आउतिकाले मारे शू करमूं पट से। विजो एक बोव महतना मुद्धो छे सकॉप फोर फ्यूचर प्लानिंग। मने उलागे शे के आबाल उरुद्ध सव कोई ने कोई रीते मृत्यून अनुभव करी चुक्या। पोटानू नहीतो अन्यनू, अन्यनू नहीतो समाचार मा। टीवी ने स्क्रीनू पर कोई ने मरता चोय। मृत्यूनो अटलो बदो अनूभव आपणे नजिक्ति करयो नती। अत्यार सुधी मित्रो आपणे एमनेम जिव्या, जिवातो तुतेम जिव्या, बिंदास जिव्या, पाण हवे आपणी प्यासे सकॉप छे फॉर फ्यूचर प्लानिंग, अवेनों जिवन केम जिव्या, थोड़ा वर्षो बचया चे, जाजा वर्षो बचया चे, एना तबक्का बनावी नेनों मारे प्लानिंग करवू पड़े अने त्रीजू, ए सेल्फ एस्टीम, तमें विचार करो, कि नानकडू बालक डरी जाए तो समझी है, पन जेनी पासे मास्टर्स डिग्री छे, एवो युआन कोरोना थी मारू मृत्यू तो नहीं थे जाईने, आवो भईमा केम छे आपने अभईना संतानों छे, अम्रुतस्य पुत्राहा एवो आपनने कहईऊ छे, क्या गयो आपने निर्वैता क्या गई, आपने डिग्री हाथ मा लेने उबा छे, पन आपने अंदर थी साबुत न थी, नानी वात महली जईए छे, तो आ सेल्फ एस्टीम, आत्म श्रद् सब्द प्रयोग करी, स्विकार, अस्तित्वनों स्विकार, असित्वत आपने ये काई थाई, तेनो परम स्विकार, आजे छे, ते आजनू छे, ते काले हसे, ते कालनों हसे, आवो स्विकार, बोव विवेकी बनिये, ये जरूरी छे, श्रद्धा अने विवेक मा अर्थे अचानक इनोवेशन सरू थाया तमें जो गुजरात नी अंदर आपने मास्क बिनावी शक्या गुजरात नी अंदर आपने वेंटी लेटर बिनावी शक्या गुजरात नो कोई यूवान छे एक कोविड नो एक्सरेस टेस्ट हवे शोध्वा लाग्यो आ इनोवेशन माटे आउतिकाल आपनी पासे छे आपने आजनी महा मारी आपी छे या आपने बुलवा जे उन न थे अजनी महा मारी आपनी समक्षिक्ती ना बे सुरूपो देखाडिया अने ये शक्ती ना बे सुरूपो माथी आपने थोड़ी शिहे थुड़ा जिवन मा कें उतारू तेनो विचार करिये आपने अंदर पड़ेली बती शक्ति अत्यारे बार आवी छे वीचारवानू वधुम वधुदू बनियुँँचे आपना बालको पासे आपने त्रोन बाबत टकावी राखवी पर्षे एमनो आस्चरिय एमनो विस्म एने एमनी श्रद्धा मा बाब तरी के आपने आप काम करवू पर्षे उपनिशदना त्रोन शब्दो छे एनी जवाबदारी हवे आपनी छे संशय चेदता आश्चरिय गिनाता औने कुशल लगता जितला संशय छे जितला मनमा प्रश्णो छे एनी निखालस्ता थी चर्चा करी ने आपने दूर करवा पर से अथवा तेलू समाधान आपवू पर से एमना जितला आश्चरिय टके तेला टकावा पर से तोज ए इनोवेशन तरब जशे अने एमना तरब जशे तोज एक कुशल लिय तरब जशे हावे दरेक दरेक हाथ नो आपने उपयोग कुशल लिय माठे करवा पर से अक्तियारे आपना हाथ वदूम वदू पान फाकी माओ अने बीजा मोबाईल ने पकड़वा माठे वपराई छे अपना संतानों ने आपनी नवी पे दीने आतरफ वाल बनी छे एक इंगलिश वाक्य बराबर याद रेखूं पर से Being in time is important because everything is time being हावे बदू time being छे हैले समय ने साची लेवो पर से मने याद छे वर्षों पहला जारे अपना घरनी अंदर अमारा घरमा कोई प्रामन कर्मकांड करावा आवता त्यारे विदी शरू करावती वक्ते बोलता स्वस्थाने आगत्य है एले कि तमे तमारा स्थान उपर आओ है एजमान स्थान उपर आओ एटले आपने पूछा विदी शरू करिए बने तो एव लागे छे मित्रों प्रकृतिये आ कोरोना ने साथे लईने आपनने कयूछे स्वस्थाने आगत्य है तमे तमारे घरे आओ तार्यों तमे जूँ अत्यारे विदेश्टी लोको भारत आवे छे भारत ती लोको मेट्रों मा जाई छे मेट्रों माठी लोको शहर जाई छे शहर ना लोको गामडा तरब जाई छे पर पोताना मूर तरब पाशा जाई छे गोधूली टानू थयू होई एवं अत्यारे लागे छे सव सव ना घर तरब छे जिवन शेली बदलवा माटे मनेतोयम लागे छे का समय नो सदू प्योक करी ने हालो भेरू गामडे ए जोज देश सलामत रहे एवं आपनो महात्मा गांधी वर्षो पहला कई गयो छे वह एवं मानूछू के नानाने संभाळ समवयस्कनी दोस्ती मोटाओने आदर परोशिने प्रेम समाजनों गवरव औने राष्ट्रनों दर्म अटलू बराबर शिखवा माटे नो समय आपनन क्रिटिकल थिंकिंग करूँ पर से अवे मोबाइल जे देखाडे ते नहीं पन मारे जोवूँचे ते मोबाइल मने देखाडे ए समझ आ दिवसों मा बराबर केलवाए गई जे अने समधनों उप्योग करीने मारे जात साच्वीने अन्य प्रत्य करूना राखीने प्रकृत प्रेम करीने अध्ययन शिल रहीने अस्तित्वनों आदर करीने शांतम शिवं अध्वेतम बनवा माटे थाईने आगण बनवा पलसे। हूँ भुपेंद्र सिंजी नुखास ज्यान दोर उकान के इमने क्याल चे ग्राम संस्कृति माधी आगे चे। हमारे महा महीम राज्यपाल श्री हमारे साथ राज्य में अभी गव और ग्राम संस्कृति को साथ लेके आए हैं। मने बराबर याच्छे ओं मारी नानी माँ पासे उच्रो छूँ अने मारी नानी माए मने हकार शिख्यो। मने बराबर याच्छे बापु के रसोडानी अंदर कोई पन वस्तू खलास्तई जाए तो मारी नानी जुदी भाषा बोलती। तेल खलास्तई गयू होई तो ये तेली नी खाली बरणी बार मुकी ने एम बोले के तेल जाजू छे। कहूं खलास्तई गया होए तो ठेली बार मुकी ने बोले गहूं जाजा छे। अनने त्यारे हुँ मारी नानी ने पुछतो नानी बद्धू खलास्तई गयू छे तो तम्हें जाजू छे क्यम बोलो छो। त्यारे मने ने कयो तोक बेटा, नथी एवु क्यारे ना बोलिये, मारी ने तारी पासे नथी, इश्वरे तो क्या कराख्यू छे, जो जे काल आवी जशे, मने पोजिटिव एटिटिव शिखवानू काम मारी नानिये करी होतू, एमने मने गउगरास देवानू शिखवी एमने मने तुलसी ना छोडने पाणी पाया पची जम्वानू शिखवी होतू, हुँ मानूचू के आ संस्कारों आपने धिमे धिमे अपना कुटून नी अंदर हो वा पर से, आपने ग्रेटिटिवड रत्वा सेल्यूटेशन्स प्रकृती ने भगवान ने व्यक्त करता, दरेक वस्तून आभार मनता, आपने शिखवी हो पर से, सवारे उठिये त्यारे प्रार्खना के शांती पाठ थाई, बपोरे भोजन लेए ने राते, भोजन लेए त्यारे कोई गितानों पंदर्मों बार्मों और्मों अध्याई बोलाई, अने रातरे सुती वक्ते इश् संदर मजानों दिवस, ते मने आपयो छे, अट्टलू जो करी शक्सूं, तो माराने तमारा संतानों नी अंदर ए वात आउशे के मेची ने खावूं, संपी ने जीवूं, शिखवामा क्यारे पाचा न पढ़ूं, शांती थी बोलूं, धैर यती चालूं, मने बराबर संपीर छे, अने माउन मंदिर मा रहवानों मने नानकलों अनुभूं मल्यों, तेरे मने आश्चर यत्थय वदो, बेवकत तमे रूम मा बंध हो, बारती तालूं मार गिदु होई, अने नानकली बारी माथी तमने जम्वानों ने चाव गेरे आउता होई, बेवकत चा आव गरम पाणी मा मिठ्थू नाको, जे अंदर डब्बा मा पडियू छे, अने पची आ लोटो जेटलू छे, एटला कोगला बराब्बर तमारा गळाने साफ करवा माटे करो, त्यारे समझातू नोतू, अवे आजे आखू विश्वयम कहे छे, कि कोरोना ना वाइरस ने अंद अपने शास्त्रों मा उकेलो छे, हाँ, कदा चत्यार एउ बनियो छे, कि आपने थोड़ा घांगा थाई गया छे, एकले उकेलो ने बड़ले, आपने वीजा उकेलो तोर अबज़रप्ती बड़ी गया छे, मने उ लागे समित्रो, कि दिमे दिमे करता, आपने आपने जीव अपने आजे पण माचो, तो तमने ख्याल आवे, क्या गांधी जीव्या, एम जीवीर, तो कोई वाईरस आपने ख्यारे परेशान न करी शके, एबना माइल्स्टोन तो बहु स्पष्ट आता, सजीव खेती आधारी तैयार थैल, सम्पूर्ण शाकाहरी सम्तोल खोराक बदीजरुतुमा शरीर ने अने प्रकृती ने अनुकूल आवे, एवो पोशातो पोशात पेरवान। महत्नम्रिते प्रकृतिक हवा, उजास अने सामग्रिती निर्मान थयू होईते वा निवास मारेवान। योग, उद्योग औने सवयोग ना कौशल्यो विक्सावे एवो शिक्षन लेवान। स्वपोशी, परबोशी, परभक्षी, मृतपक्षी एम चारे प्रकानी जीवस्रुष्टी ने पोशे एवो आपने देवसाई करवान। मने लागेशे गान्धी पासे तो आपना बजा प्रश्णू ना उखेलो छे। आपने सवने याद छे, कदाच सवनुस्मरन ओछू नहीं थयू होई। सत्य अहिंसा चोरिन करवी वन जोतू नव संगरवूं। ब्रह्म चर्यने जाते महनत कोई अडे नागपरावूं। सत्य अहिंसा चोरिन करवी वन जोतू नव संगरवूं। ब्रह्म चर्यने जाते महनत कोई अडे नागपरावूं। अबय स्वदेशी स्वाद त्यागने सर्वधर्म सरखागनवा। ए अगियार महावृत समझी नम्रपणे द्रढ आचरवा। भारतिय संस्कुरूती नी जीवन शैली अगियार महावृत मां आवी गई छे। मैं पूर्ण समय लिदो छे अने आपनी साथे पूरिव विशद छानावट करी छे। मने आवो सुन्दर मजानों लाह भापयों ए बदल हूं फरी एकवार महामहिम राज्यपाल का मैं अनुग्रह व्यक्त करता हूं। गुजराज सरकार अने अमना समग्र आयो जन्मा सिक्षन मंत्री श्री सोमनाथ यूनिवर्सिटी अने त्यना प्रिय वाइस चांसेलर शास्त्री जी साव ने हूं आभार व्यक्त करू अहो भाव व्यक्त करू अने हूं मारा आजना वक्तव्यनु समापन एक सुन्दर मजाना शांती पाट थी करू। अपने गवरव थाए विवाद चे के आशांती पाट वहिटाउस मा कुरूनाना महामारी थी डरी गया पचीना एक माहूल मा आपना एक ब्राह्मन ने बोलावी ने एमना कंठे गवामावे चे आ भारती ये संस्कुरूती चे ये भारत मान थी ये चो मेर चे ये विश्व मानुष ना सर्जन नी संस्कुरूती चे ये ना थी आपने समापन करिये ओम्दवो शांति ये अंतरिक्षगु शांति ही पृत्हि वी शांति ही आपह शांति ही ओशदय वनस्पत यह शांति ही शांति विष्वेडे वाह शांति ही ब्रह्म शान्ति ही सर्वं शान्ति ही शान्ति रेव शान्ति ही सामा शान्ति रेदी ओम शान्ति ही शान्ति ही शान्ति ही थोड़ोग अर्थ समझी लेए ओम peace is in sky peace is in space space that is between earth and sky peace is in earth peace is in water peace is in plants peace is in trees peace is in gods here God is presiding over the various elements of nature peace in Brahma absolute consciousness peace in pervading everywhere peace alone which is outside ease in peace which is inside may you be established in that peace and make your life fulfilled Om Shanti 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 Harihi Om Shanti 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 झाल झाल